शिशू के वजन और उन्चाई को मापने के बारे में बने स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वागत है इस टुटोरियल में हम सीखेंगे शिशू का वजन साल्टर स्केल के इस्तमाल से कैसे मापे शिशू का वजन डिजिटल स्केल के इस्तमाल से कैसे मापे शिशु की लंबाई या उंचाई कैसे मापे? एंथ्रोपोमेट्री पोशन की स्थिती का आकलन करने के लिए सबसे ज़ादा इस्तमाल होने वाला तरीका है एंथ्रोपोमेट्री माप में वजन, घेरा, उंचाई वगेरा शामिल है आईए जाने की सॉल्टर स्केल के इस्तमाल से वजन कैसे मापे? सॉल्टर स्केल एक स्प्रिंग पर लटकने वाला स्केल है यह 25 किलोग्राम तक वजन को तोल सकता है वजन मापने के लिए आपको वजनी पैंट या बाल्टी की जरुरत होगी इस टुटोरियल में हम वजन मापने वाले पैंट का विस्तमाल करेंगे शिशू का वजन करने से पहले पैंट को स्केल से जोड़ दे स्केल को शुन्य पर करे फिर पैंट को स्केल से हटा दे शिशू के कपड़े उतारे शिशु का वजन बिना कपड़ों के करना बहतर होता है. अब अपने हातों को पैंट की टांगों के खुली जगाह में रखे. धीरे से शिशु के पेरों को पकड़े और शिशु को पैंट में डाल दे. अब पैंड को स्केल से इस तरह से जोड़ दे कि शीशु आराम से लटके ध्यान रखे कि शीशु कुछ भी नहीं चू रहा है आप भी स्केल या शीशु को मच चूए स्केल के सामने खड़े हो जाएं ताकि सुई आपकी आखों के स्तर पर हो तब तक इंतजार करे जब तक कि शीशु हिलना बंद न करे नहीं तो वजन पढ़ते समय सुई हिल जाएगी जब शीशु स्थीर हो तो स्केल पर वजन पढ़े इसे नज़्दीक के शंभर ग्राम अंग तक पढ़े वजन को तुरंथ लिख ले ताकि आप इसे न भूले वो चीज जिसका वजन आप जानते है उससे स्केल को रोज जाचें हर बार तोलने से पहले डिजिटल स्केल को फिर से शुन्य पर करना न भूले आगे सीखते हैं कि डिजिटल स्केल का इस्तमाल करके शिशु का वजन कैसे मापे ट्रे को साफ करे वजन मापने वाले स्केल को एक सपाठ स्थीर सतह जैसे टेबल या मंच पर रखे बिजली के स्वीच को लगा ले यदि स्केल बैटरी पर चलता है तो उसमें बैटरीयों को डाले अब आउन करे डिजिटल स्केल पर कुछ नंबर दिखेगा हाथ से गोल आकार बटन को घुमा कर स्केल को शुन्य पर करे कुछ वजन के स्केल पर पहले ही शुन्य दिखता है ट्रे के उपर एक साफ सुखा तोलिया या कागज रखे इससे शिशू के शरीर के तापमान में गिरावट की संभावना कम हो जाएगी यह इन्फेक्शन के फैलने को भी रोकेगा शिशू के कपड़े निकाल दे शिशू को ट्रे के बीच में तोलिये पर रखे डिजिटल स्केल पर नमबर नोट करे इसे लिख ले इस्तिमाल के बाद स्केल को बंद कर दे याद से हर शिशू के लिए एक अलग साफ और सूखे तोलिये का इस्तिमाल करे हर हफते वो चीज जिसका वजन आप जानते है उसके साथ स्केल के वजन मापने की सटिकता को जांचे स्केल के ट्रे को अपने हाथ से ना दबाए यह स्केल को नुकसान करेगा अगला जानेंगे कि परिवार का वजन तोलने वाले डिजिटल स्केल का इस्तमाल करके वजन कैसे मापे बैटरी या बिजली से चलने वाले डिजिटल स्केल जल्दी आसानी से सटिक माप बताते है परिवार का वजन तोलने वाले स्केल का इस्तमाल शिशूओं के वजन मापने के लिए दो अलग तरीके से किया जा सकता है जो शिशू खड़े हो सकते है उन्हें स्केल पर खड़ा करके उनका वजन किया जा सकता है बाकी शिशों का वजन उन्हें एक बड़े व्यक्ति के हातों में रखकर किया जा सकता है इसे दो गुना मापना भी कहते है शिशु का वजन मापने के लिए स्केल को सक्त और सपाट सतह पर रखे यदि आप शिशु को मैदान में तोल रहे हैं तो लकड़ी के बोड का इस्तमाल करे शिशु की मा या ख्याल रखने वाले को ये तरीका समझाए हो सके तो शिशु के कपड़े निकाल दे स्केल को ओन करे शिशु को स्केल पर खड़े होने के लिए कहे यदि शिशु खड़ा नहीं हो सकता है तो मा या सहायक को स्केल पर खड़े होने के लिए कहे वयस का वजन दिखने के बाद Reset बटन दबाए शिशु को वयस के हात में दिये जाने से पहले स्केल पर शुन्य दिखना चाहिए अब दिखने वाला वजन शिशू का वजन होगा वजन को तुरंध लिख ले ताकि आप इसे न भूले स्केल को सावधानी से संभाले स्केल को जादा नमी या जादा गर्मी से बचा कर रखे अगला आये जाने कैसे मापे शिशू की लंबाई या उन्चाई लंबाई का इस्तमाल 87 सेंटीमिटर के शिशों के लिए किया जाता है या दो साल से कम उम्र के शिशों के लिए उन्चाई का इस्तमाल 87 सेंटीमिटर से जादा या उसके बराबर या फिर दो वर्ष से जादा उम्र के शिशों के लिए किया जाता है लंबाई या उन्चाई मापने के लिए आपको एक उन्चाई बोड की जरुरत होगी नाप लेने के लिए आपको दो लोगों की जरुरत होगी माप लेते समय आपको देखभाल करता के साथ की जरुरत होगी आपको शिशू के जूते और मोजे उतारने होंगे शिशू के सीर को ढखने वाली किसी भी चीज को हटा दे लंबाई मापने के लिए उचाई बोड को जमीन पर सपाट रखे शिशू को बोड पर लेटाए शिशू का सीर बोड के स्थिर सीरे को छूना चाहिए शिशु के पैर बोड के हिला पाने वाले सीरे के ओर होना चाहिए सहायक को बोड के ठीक पीछे घुटनों के बल बैठना चाहिए उसे अपने हाथ शिशु के कानों पर रखने चाहिए उसे अपने हाथों से शिशु के सिर को कस कर पकड़ने चाहिए इस स्थिती में शिशू को सीधा उपर की ओर देखना चाहिए शिशू के सीर का उपर वाला भाग बोड को चुना चाहिए अब दुसरे व्यक्ति को सही स्थिती में होना चाहिए उसे घुटनों के बल पर बोड के उस तरफ बैठाना चाहिए जिसे हिला सकते है उसे शिशू के पैर सीधे करने चाहिए उसे एक हाथ से शिशू के घुटनों को कस कर बोड़ पर रखना चाहिए दूसरे हाथ से बोड़ के हिल पाने वाले सिरे को हिलाना चाहिए उसे तब तक हिलाना चाहिए जब तक कि वह शिशू की एडियों से न दब जाए उसे बोड के हिल पाने वाला सीरा टेढ़ा नहीं करना चाहिए शिशू उन्चाई बोड पर पूरी तरह से सपाथ होना चाहिए बोड के हिल पाने वाले सीरे के व्यक्ति को शिशू की लंबाई पढ़नी चाहिए पढ़ते समय उसकी आँखे मापने वाले टेप के ठीक उपर होनी चाहिए लंबाई को एक मिलिमीटर सटीकता तक पढ़ा जा सकता है उसे तुरंत लंबाई लिखनी चाहिए अब सीखते हैं कि शिशु की उन्चाई कैसे मापे उचाई नापने के लिए उचाई बोड को सीधा खड़ा करे ध्यान रखे कि स्थीर बोड का एक सीरा जमीन पर सपाठ है हिला पाने वाला सीरे बोड के उपर सर पर होना चाहिए बोड के पीछे वाला हिस्सा समतल दिवार से सटा कर रखे शिशू के जूते उतार दे शिशू को स्थीर बोड के बीच में खड़े होने को कहे शिशू के एडियों को बोड से एकदम लगे हुए होने चाहिए शिशू के घुटने सीधे होने चाहिए शिशू के कंधों और सीर को बोड से लगा हुआ होना चाहिए शिशु के हाथ बगल में होने चाहिए शिशु को सीधे आगे देखना चाहिए पहले व्यक्ति को बोड के किनारे घुटनों के बल बैठना चाहिए उसका बाया हाथ शिशु के घुटनों पर होना चाहिए उसे शिशू के घुटने एक साथ और सीधे रखने चाहिए उसका दाहिना हाथ शिशू के टांगों पर होना चाहिए दूसरे व्यक्ति को बोड के सामने घुटनों के बल बैठना चाहिए उसे बोड के हिला पाने वाले सिरे को तब तक हिलाना चाहिए जब तक की वह शिशू के सिरे ना छुए उसे हिला पाने वाले सिरे को एक हाथ से सीधा पकड़ना चाहिए दूसरे हाथ से उसे शिशू की थुड़ी को पकड़ना चाहिए और अब उसे उन्चाई को पढ़ना चाहिए पढ़ते समय उसकी आँखे मापने वाले टेप के सामने सीधी होनी चाहिए वह एक मिलिमीटर तक की उन्चाई सही से माप सकता है उसे तूरंथ उचाई लिखनी चाहिए एक अन्य टुटोरियल में इन मापों को विस्तरूत रूप से बताया गया है जादा जानकारी के लिए कृपया हमारी वेबसाइट पर जाएं अब यह टुटोरियल यही समाथ होता है यह स्क्रेप्ट बेला टोनी द्वारा अनुवादित है मैं स्निहा किता देवगेकर अब आप से विदा लेती हूँ हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद